दोस्तों स्वागत करते हैं आपका अपना YouTube channel SEP by Abhishek Suman. दोस्तों एक बार फिर से उपस्थित हो चुके हैं आज 22 SEPTEMBER 2022 को RRB railway group D में जो एग्जाम चल रहा है उस एग्जाम के क्वेश्चन को एनालिसिस करने के लिए। दोस्तों हम लोग इस क्लास के अंदर SCIENCE, CURRENT AFFAIRS और स्टैटिक जीके के जो भी जितने भी प्रश्न बनेंगे उन सभी प्रश्न को विशेष रूप से व्याख्या के साथ में इसको सॉल्व करने वाले हैं। और इसके साथ साथ में हम आपको दोस्तों एक्स्ट्रा फैक्ट भी बताने वाले हैं ताकि आने वाले शिफ्ट में वहाँ से क्वेश्चन टेली करे तो आपसे प्रश्न छूट नहीं सके। दोस्तों अभी तक हमारे यूट्यूब चैनल पे आप पहली बार हैं तो दोस्तों हमारे चैनल को निश्चित रूप से सब्सक्राइब कर लीजिए। दोस्तों चलिए इस क्लास को शुरू कर रहे हैं। दोस्तों क्वेश्चन है, सुप्रीम कोर्ट के जज का रिटायरमेंट कितने साल पर होता है? यानी कि सुप्रीम कोर्ट सर्वोच्च न्यायालय के जो मुख्य न्यायाधीश होते हैं, सर्वोच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश का जो रिटायरमेंट का समय है दोस्तों पैंसठ वर्ष है। ध्यान रखिएगा, अगर आप लोगों से पूछा जाए उच्च न्यायालय, उच्च न्यायालय यानी हाई कोर्ट के जो जज होते हैं, हाई कोर्ट के जो न्यायाधीश होते हैं दोस्तों, उनका रिटायरमेंट आप लोग से पूछा जाए दोस्तों तो उनका रिटायरमेंट का समय है दोस्तों बासठ वर्ष। कितना है? बासठ वर्ष। ध्यान रखिएगा, उच्च न्यायालय यानी हाई कोर्ट के न्यायाधीश का सेवानिवृत्ति का समय है बासठ वर्ष और सर्वोच्च न्यायालय के न्यायाधीश का जो सेवानिवृत्ति का समय है दोस्तों पैंसठ वर्ष। वैसे हम लोग बात करें दोस्तों सर्वोच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश वर्तमान समय में कौन है, इसको भी जान लेते हैं दोस्तों। उदय नारायण ललित। उन देश के सर्वोच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश कौन है? उदय नारायण। ध्यान रखिएगा, उदय नारायण ललित दोस्तों उच्च सर्वोच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश हैं। और ये कितने किस क्रम के हैं तो इसको भी जानिए दोस्तों, ये उनचासवें नंबर के हैं, उनचासवें नंबर के हैं। 27 अगस्त 2022 से ये अपना कार्यकाल शुरू किया। ये भी ध्यान रखिएगा किनके स्थान पे इसको बनाया गया है दोस्तों, एन वी रमन्ना के स्थान पर इनको बनाया गया है। वैसे अगर बात करें दोस्तों सुप्रीम कोर्ट में जो जज होते हैं यानी न्यायाधीश होते हैं दोस्तों सेवन प्लस वन होते हैं। ये भी कल पूछा गया था दोस्तों, सेवन प्लस वन। और वहाँ से हम एक्स्ट्रा फैक्ट में आपको बताए थे सुप्रीम कोर्ट के न्यायाधीश का जो रिटायरमेंट का समय है पैंसठ वर्ष है और वहीं से ये क्वेश्चन छपा भी है। कल वाला शिफ्ट में जो पूछा गया था सुप्रीम कोर्ट में उच्च न्यायालय सर्वोच्च न्यायालय में कितने न्यायाधीश होते हैं, तो सेवन प्लस वन करके ऑप्शन में आया था। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अनुच्छेद 243 ई के तहत अगर कोई पंचायत विघटित नहीं होता है तो उसका कार्यकाल कितना होता है? तो ध्यान रखिएगा दोस्तों, अनुच्छेद 243 ई के अंदर ग्राम पंचायत का कार्यकाल का प्रावधान है और ग्राम, ग्राम पंचायत का कार्यकाल पाँच वर्षों का होता, होता है। इसके अलावे दोस्तों कल के पूरे शिफ्ट में जो प्रश्न आया था उससे ग्राम पंचायत से अनुच्छेद 243 से संबंधित था, पूरा डिटेल के साथ हम बताए थे और वहीं से आज फिर क्वेश्चन रिपीट हुआ और एक्स्ट्रा फैक्ट से क्वेश्चन आज टेली किया है। तो निश्चित रूप से ये क्लास आप लोगों के लिए अति आवश्यक होगा, जरूर देखिएगा पूरा।
और इसी में अगर बात करें दोस्तों ग्राम पंचायत का कार्यकाल पाँच वर्षों का होता है। ग्राम पंचायत के अगर कोई व्यक्ति चुनाव लड़ना चाहता है तो उनके लिए जो न्यूनतम आयु है दोस्तों 21 वर्ष है। और बात करें दोस्तों ग्राम पंचायत सबसे पहली बार किस राज्य के अंदर लागू हुआ था पंचायती राज, तो ध्यान रखिएगा राजस्थान के नागौर में। और कब हुआ था? 2 अक्टूबर उन्नीस सौ उनहत्तर ईस्वी में। ध्यान रखिएगा 2 अक्टूबर उन्नीस सौ उनहत्तर नहीं दोस्तों उन्नीस सौ उनसठ में। 2 अक्टूबर उन्नीस सौ उनसठ में पहली बार ग्राम पंचायत का गठन किया गया था। कहाँ? राजस्थान के नागौर में, 2 अक्टूबर उन्नीस सौ उनसठ में। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन जो पूछा गया था दोस्तों बोडो डोगरी, डोगरी है दोस्तों ध्यान रखिएगा, बोडो डोगरी मैथिली संथाली भाषा को आठवीं अनुसूची में किस वर्ष जोड़ा गया? तो ध्यान रखिएगा बयानवे संविधान संशोधन 2004 के द्वारा भारतीय संविधान के अनुसूची आठ में बोडो डोमरी डोगरी मैथिली और संथाली जोड़ा गया। वैसे बात करें दोस्तों भारतीय संविधान के अनुसूची नंबर आठ ये की, क्या चीज़ से संबंधित है? ध्यान रखिएगा भाषा से। और मूल संविधान में कितने भाषा था? चौदह भाषा था मूल संविधान में। और वर्तमान समय में कुल कितने भाषा हो गए हैं? बाईस। इसको विशेष रूप से आगे हम बता रहे हैं दोस्तों। अगर हम लोग बात करें पंद्रहवां भाषा, चौदह भाषा तो मूल संविधान में था, पंद्रहवां भाषा जो है दोस्तों इक्कीसवां संविधान संशोधन उन्नीस सौ सड़सठ के द्वारा नया भाषा जोड़ा गया, जो कौन सा भाषा है दोस्तों? सिंधी। ध्यान रखिएगा भारतीय संविधान के आठवीं अनुसूची में पंद्रहवां भाषा कब जोड़ा गया? इक्कीसवां संविधान संशोधन उन्नीस सौ सड़सठ के द्वारा। कौन सी भाषा जोड़ा गया था? सिंधी भाषा। आगे बात कर ले दोस्तों इकहत्तरवां संविधान संशोधन उन्नीस सौ बयानवे के द्वारा तीन भाषा जोड़ा गया, मणिपुरी, नेपाली और कोंकणी। ध्यान रखिएगा नेपाली उत्तर प्रदेश के गोरखपुर जिला के आसपास में ये बोला जाता है। कोंकणी दोस्तों ये गोवा के क्षेत्रों में बोला जाता है कोंकणी। वहीं पर बात करें दोस्तों बयानबे संविधान संशोधन 2002 के द्वारा चार भाषा जोड़ा गया। कौन कौन जोड़ा गया? तो ध्यान रखिएगा मैथिली, बोडो, डोगरी और संथाली। मैथिली, बोडो, डोगरी और संथाली। अगर इसको आप लोग शॉर्टकट में याद रखना चाहते हैं दोस्तों तो याद रखिएगा M B D S, M B D S. Maithili Bihar में बोला जाता है, बोडो असम नागालैंड में बोला जाता है दोस्तों, डोगरी जो है जम्मू कश्मीर और उसके साथ हिमाचल प्रदेश में भी बोला जाता है, संथाली है जो दोस्तों ये झारखंड के अंदर बोला जाता है। इस तरह से ये चारों भाषा को बयानवे संविधान संशोधन 2002 के द्वारा जोड़ा गया। अगर हम लोग बात करें भारतीय संविधान के मूल संविधान में दोस्तों कौन सी चौदह भाषा था तो इसको भी देख, देख लेते हैं। बात करें असमी, बंगाली, गुजराती, हिंदी, कन्नड़, कश्मीरी, मलयालम जो केरल के अंदर बोला जाता है, मराठी महाराष्ट्र में बोला जाता है, उड़िया उड़ीसा में बोला जाता है, पंजाबी, संस्कृत उत्तराखंड की राजकीय भाषा है, ध्यान रखिएगा दोस्तों, तमिल तमिलनाडु में बोला जाता है, तेलुगु आंध्र प्रदेश में बोला जाता है, उर्दू उत्तर प्रदेश का राजभाषा है, हिंदी और उर्दू दोनों है।
तो इस तरह से ये चौदह भाषा और इधर जो बाद में जोड़ा गया तो चौदह प्लस में जितना आठ आठ जोड़ा गया तो चौदह और आठ बाईस भाषा हो गई। ध्यान रखिएगा भारतीय संविधान के अनुसूची नंबर आठ में कितने भाषा हैं? आठ, बाईस भाषा हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया था त्रिशूर पूरम त्यौहार किस राज्य में मनाया जाता है? तो ध्यान रखिएगा दोस्तों त्रि, त्रिशूर पूरम जो मनाया जाता है वो केरल के अंदर मनाया जाता है। त्रिशूर पूरम त्यौहार कहाँ पर मनाया जाता है? केरल में। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया था क्षेत्रफल की दृष्टि से भारत का सबसे बड़ा राज्य कौन सा है? तो ध्यान रखिएगा दोस्तों क्षेत्रफल की दृष्टि से भारत का सबसे बड़ा जिला राज्य राजस्थान है और सबसे छोटा राज्य पूछा जाए दोस्तों तो ये गोवा है। सबसे छोटा राज्य गोवा है, सबसे बड़ा राज्य क्षेत्रफल की दृष्टि से राजस्थान। अगर वैसे बात करें दोस्तों जनसंख्या की दृष्टि से भारत का सबसे बड़ा राज्य तो उत्तर प्रदेश है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन था परजीवी पौधा, बाय ऑप्शन के अकॉर्डिंग ये अमरबेल सही होगा। अकॉर्डिंग टू ऑप्शन क्या होगा? अमरबेल। परजीवी पौधा कौन सा है? अमरबेल। नेक्स्ट क्वेश्चन था पंजाब का शेर यानी शेरे पंजाब, जिसको लायन ऑफ पंजाब के नाम से जानते हैं, वो है दोस्तों लाला लाजपत राय। लाला लाजपत राय, इसको लाला लाजपत राय को दोस्तों पंजाब केसरी के भी नाम से जानते हैं। पंजाब केसरी के नाम से लाला लाजपत राय को जानते हैं। लाला लाजपत राय की बात करें दोस्तों, इन्होंने ही साइमन कमीशन जाओ का प्रमुख नारा दिया था। साइमन कमीशन भारत कब आया था इसको भी ध्यान रखिएगा 1928 में। और प्रमुख नारा किसने दिया था? लाला लाजपत राय। इसी को कहा जाता है दोस्तों पंजाब केसरी। इस यही क्वेश्चन पूछा गया था आज, पंजाब का शेर यानी शेरे पंजाब किसे कहा जाता है? लाला लाजपत राय। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया था दोस्तों चुंबकीय रेखा बल कहाँ से निकलती है? तो ध्यान रखिएगा चुंबकीय रेखा बल जो नॉर्थ पोल से निकलती है और साउथ पोल की ओर जाती है। चुंबकीय रेखा बल कहाँ से निकलती है? नॉर्थ पोल से निकलती है और साउथ पोल की ओर जाती है। वैसे अगर इसी क्वेश्चन में पूछा जाता है चुंबकीय रेखा बल अंदर से पूछे जाने पर, यानी अंदर में कहाँ से निकलती है, तो ध्यान रखिएगा इसका जस्ट अपोजिट हो जाएगा, साउथ पोल से निकलेगी और नॉर्थ पोल की ओर जाएगी। क्वेश्चन पूछा जाता है चुंबकीय रेखा बल अंदर से कहाँ से निकलती है, तो ध्यान रखिएगा साउथ पोल से निकलती है और नॉर्थ पोल से की ओर तरफ जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया था दोस्तों वॉशिंग सोडा यानी धोवन सोडा का फार्मूला क्या होता है, तो ध्यान रखिएगा N A two C O three into ten H two O. कई बार एग्जाम में ये रिपीट भी हुआ, इसलिए इसको ध्यान रखिएगा। धोवन सोडा का रासायनिक सूत्र जो होगा N A two C O three into ten H two O. Next question देखते हैं क्या पूछा गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया था दोस्तों फ्लेमिंग के वाम हस्त नियम, राइट हैंड रूल जो पूछा गया था वो किससे संबंधित है, ध्यान रखिएगा धारा की दिशा से। कई बार इस क्वेश्चन को भी रिपीट किया गया है। फ्लेमिंग के वाम हस्त नियम किससे संबंधित है, तो धारा की दिशा से। नेक्स्ट क्वेश्चन गौतम बुद्ध से संबंधित था दोस्तों कि गौतम बुद्ध ने अपना पहला उपदेश कहाँ पर दिया था? ध्यान रखिएगा, गौतम बुद्ध ने अपना पहला उपदेश सारनाथ में दिया था। और आपसे पूछा जाए सर्वाधिक उपदेश, तो इसको भी ध्यान रखिएगा दोस्तों, सर्वाधिक उपदेश पूछे जाने पर आंसर कीजिएगा श्रावस्ती। सर्वाधिक उपदेश कहाँ पर दिया था? श्रावस्ती में। लेकिन पहला उपदेश कहाँ पर दिया था? सारनाथ में। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया था, अंडमान निकोबार में कितने डिग्री चैनल है? तो ध्यान रखिएगा दोस्तों, अंडमान निकोबार द्वीप समूह में 10 डिग्री चैनल है। वैसे अंडमान निकोबार द्वीप की बात करें दोस्तों, भारत का एकमात्र सक्रिय ज्वालामुखी जिसका नाम है बैरन द्वीप, ध्यान रखिएगा, भारत का एकमात्र सक्रिय ज्वालामुखी बैरन द्वीप कहाँ पर है? अंडमान निकोबार द्वीप समूह में। और बात करें दोस्तों, भारत का सबसे छोटा national park South Button national park, ये भी अंडमान निकोबार द्वीप समूह में है। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, अंतिम ऋणदाता कौन होते हैं? तो ध्यान रखिएगा दोस्तों, अंतिम ऋणदाता आरबीआई होते हैं। भारतीय रिजर्व बैंक अंतिम ऋणदाता होता है। भारतीय रिजर्व बैंक की स्थापना की बात करें दोस्तों, 1 अप्रैल 1935 ईस्वी को किस समिति के सिफारिश पे? तो ध्यान रखिएगा यंग हिल्टन समिति, यानी इसी का दूसरा नाम था शाही आयोग। स्थापना के समय इसका हेडक्वार्टर कोलकाता में था दोस्तों। कोलकाता से नई दिल्ली इसका हेडक्वार्टर उन्नीस सौ सैंतीस ईस्वी में बनाया गया। अगर बात करें आरबीआई का हेड, आरबीआई के पहले गवर्नर कौन थे? तो ध्यान रखिएगा दोस्तों, ओसबोर्न स्मिथ आरबीआई के पहले गवर्नर थे। आरबीआई के पहले भारतीय गवर्नर थे सी डी देशमुख। आरबीआई के पहले भारतीय गवर्नर सी डी देशमुख, ध्यान रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन था दोस्तों, 2021 में बॉक्सिंग के क्षेत्र में अर्जुन अवार्ड किसे दिया गया? तो ध्यान रखिएगा सिमरनजीत कौर। सिमरनजीत कौर को 2021 के अंदर बॉक्सिंग के क्षेत्र में अर्जुन अवार्ड दिया गया। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया था दोस्तों, सी ए सी ओ थ्री को गर्म करने पर क्या बनेगा? तो ध्यान रखिएगा दोस्तों, सी ए सी ओ को गर्म करने पर C A O C A O plus C O two यानी calcium oxide plus carbon dioxide बनेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया था दोस्तों, सी टी आर आई का फुल फॉर्म क्या होगा? C T I, C T R I, तो सी टी आर आई का फुल फॉर्म जो होगा दोस्तों, क्लिनिकल ट्रायल रजिस्ट्री इंडिया। ध्यान रखिएगा, क्लिनिकल ट्रायल रजिस्ट्री इंडिया, ये सी टी आर आई का फुल फॉर्म होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया था दोस्तों, प्रकाश के अपवर्तन किसमें होता है? ये अकॉर्डिंग टू ऑप्शन है दोस्तों, प्रकाश का अपवर्तन जो होगा ये वॉच में नहीं होगा, रेडियो में भी नहीं होगा दोस्तों, पेन में भी नहीं होगा, तो किसमें होगा? ग्लास में होगा। तो ध्यान रखिएगा, प्रकाश का अपवर्तन किसमें होगा? अकॉर्डिंग टू ऑप्शन ग्लास में। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया था, बैंक जब कुल राशि का कुछ हिस्सा आरबीआई के पास रख देती है तो उसे क्या कहते हैं? तो ध्यान रखिएगा दोस्तों, उसको सीआरआर कहते हैं। बैंक जब कुल राशि का कुछ हिस्सा आरबीआई के पास रख देती है तो उसे क्या कहते हैं? सीआरआर कहते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन था दोस्तों, योनेक्स सनराइज बैडमिंटन चैंपियनशिप का खिताब किसने जीता? तो ध्यान रखिएगा दोस्तों, लक्ष्य सेन ने जीता है। योनेक्स सनराइज बैडमिंटन चैंपियनशिप का खिताब किसने जीता है? लक्ष्य सेन। इस ये भी ध्यान रखिएगा, लक्ष्य सेन का संबंध किस खेल से है, तो ध्यान रखना है दोस्तों बैडमिंटन से है। अगर बात करें नेक्स्ट क्वेश्चन दोस्तों कि इनमें से प्राकृतिक ऊर्जा स्रोत क्या है, ये अकॉर्डिंग टू ऑप्शन है दोस्तों, इनमें से प्राकृतिक ऊर्जा स्रोत क्या है, तो ज्वार ऊर्जा। अकॉर्डिंग टू ऑप्शन इसका क्या था दोस्तों? ज्वार ऊर्जा। एक क्वेश्चन आया हुआ था दोस्तों नगर निगम से संबंधित, नगर निगम सम, जो है संबंध है किस संविधान संशोधन के द्वारा इसको जोड़ा गया, तो ध्यान रखिएगा दोस्तों चौहत्तरवां संविधान संशोधन, चौहत्तरवां संविधान संशोधन उन्नीस सौ बयानवे के द्वारा भारतीय संविधान के अनुसूची नंबर 12 में जोड़ा गया। नगर निगम किससे संबंधित है? चौहत्तरवां संविधान संशोधन उन्नीस सौ बयानवे के द्वारा अनुसूची नंबर 12 में जोड़ा गया है दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन था, हाल ही में वैज्ञानिकों ने प्रयागराज और विंध्याचल के बीच 100 किलोमीटर की अब अधिक दूरी के बीच क्वांटम कुंजी जिसको QKD link का प्रदर्शन किया है, यह किस किसने किसके साथ मिलकर किया है? तो ध्यान रखिएगा दोस्तों, ये डीआरडीओ ने मिलकर आईआईटी दिल्ली के साथ किया है। एक बार फिर से देख लेते हैं, हाल ही में किस किस वैज्ञानिकों ने प्रयागराज और विंध्याचल के बीच 100 किलोमीटर की अधिक दूरी के बीच क्वांटम कुंजी लिंक का प्रदर्शन किया है, यह किसके किसने किसके साथ मिलकर किया है? तो ध्यान रखिएगा दोस्तों, डीआरडीओ ने मिलकर आईआईटी दिल्ली के साथ किया है। एक क्वेश्चन पूछा गया था दोस्तों, बंगाल का विभाजन, बंगाल का विभाजन 1905 ईस्वी में लॉर्ड कर्जन के द्वारा किया गया था। लॉर्ड कर्जन के द्वारा बंगाल का विभाजन 1905 ईस्वी में किया गया था। और बंगाल के विभाजन के विरोध में दोस्तों भारत में स्वदेशी आंदोलन, स्वदेशी आंदोलन और इसी स्वदेशी आंदोलन को दोस्तों बंग भंग आंदोलन भी कहते हैं दोस्तों। और इसी का एक और नाम है दोस्तों बहिष्कार आंदोलन। इस तरह से बंगाल विभाजन के विरोध में बंगाल में स्वदेशी आंदोलन कहे दोस्तों, या बंग भंग आंदोलन कहे दोस्तों, या बहिष्कार आंदोलन कहे, बंगाल विभाजन के विरोध में किया गया था। बंगाल का विभाजन किसके द्वारा किया गया था दोस्तों? लॉर्ड कर्जन के द्वारा 1905 ईस्वी में। बंगाल का विभाजन कब रद्द किया गया तो इसको भी ध्यान रखिएगा, 1911 ईस्वी में बंगाल विभाजन को रद्द किया गया इंग्लैंड के राजा जॉर्ज पंचम के द्वारा। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया था दोस्तों, नर्मदा नदी कहाँ गिरती है? नर्मदा नदी कहाँ गिरती है तो ध्यान रखिएगा दोस्तों, ये अरब सागर में गिरती है। नर्मदा नदी कहाँ पर गिरती है? अरब सागर में। वैसे नर्मदा नदी के बारे में दोस्तों एक क्वेश्चन और जान लीजिए कि ये कहाँ से निकलती है, तो अमरकंटक की पहाड़ी से। नर्मदा नदी कहाँ से निकलती है? अमरकंटक की पहाड़ी से। नर्मदा नदी गुजरात की जीवन रेखा कहते हैं। नर्मदा नदी को गुजरात की जीवन रेखा कहते हैं। एक क्वेश्चन इसी से रिलेटेड था, ये आया हुआ था, नर्मदा किस ओर बहती है? नर्मदा नदी किस ओर बहती है तो ध्यान रखिएगा दोस्तों, पूरब से निकलकर पश्चिम की ओर बहती है। नर्मदा नदी किस ओर बहती है? पूरब से निकल के पश्चिम की ओर बहती है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं।
क्वेश्चन पूछा गया था दोस्तों, लाल बहादुर शास्त्री संस्कृत विद्यापीठ कहाँ पर है? तो ये ध्यान रखिएगा दोस्तों, नई दिल्ली के अंदर। कल संस्कृत ला, ये संस्कृत विद्यापीठ से क्वेश्चन आया हुआ था दोस्तों कि भारत में कुल कितने भाषा विश्वविद्यालय, तो ध्यान रखिएगा वो जो क्वेश्चन आया हुआ था उसमें छः आया हुआ था कि भारत में कुल कितने भाषा संस्कृत विश्वविद्यालय हैं, तो छः भाषा संस्कृत विश्वविद्यालय हैं, जिसमें से कि छः का भी नाम पूरा डिटेल से बताए थे और वो कहाँ पर है वो भी बताए थे। और उसी में से ये क्वेश्चन आ गया आज, लाल बहादुर शास्त्री संस्कृत विद्यापीठ कहाँ पर है? नई दिल्ली में। तो दोस्तों एक्स्ट्रा फैक्ट से भी बहुत सारा क्वेश्चन रिपीट कर रहा है, इसीलिए हमारा क्लास आप लोगों के लिए अति महत्वपूर्ण हो सकता है। निश्चित रूप से इसको पूरा देखा कीजिए और अपने दोस्त को भी शेयर किया कीजिए। अगर हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन था दोस्तों, मौलिक अधिकार। मौलिक अधिकार से एक क्वेश्चन था दोस्तों, मौलिक अधिकार का अनुच्छेद कौन सा कौन से अनुच्छेद तक है? तो ध्यान रखिएगा अनुच्छेद नंबर 12 से लेके 35 तक मौलिक अधिकार का प्रावधान है। मौलिक अधिकार का प्रावधान कहाँ से लिया गया? तो यूएसए से लिया गया। ध्यान रखिएगा मौलिक अधिकार मूल संविधान में कितना था, इसको भी ध्यान रखिएगा। मूल संविधान में मौलिक अधिकार की जो संख्या था दोस्तों वो सात था। कितने था? सात। वर्तमान समय में कितना है? छः। तो कौन सा मौलिक अधिकार को निकाला गया? तो इसको भी ध्यान रखिएगा। संपत्ति का अधिकार को मौलिक अधिकार से निकालकर विधिक अधिकार में रखा गया। कब? चौवालीसवां संविधान संशोधन 1978 के द्वारा दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन था शांति स्वरूप भटनागर पुरस्कार 2022 में किसे दिया गया? 21 वाला था दोस्तों। तो इसमें 11 वैज्ञानिकों को दिया गया। तो आप, आप बताइएगा कमेंट बॉक्स में, क्या इस पूरे डिटेल से हम बता दें, आप हम जैसा बताइएगा हम कमेंट बॉक्स में बताइएगा, हम आपको पूरा डिटेल से बता देंगे 11 जो वो वैज्ञानिक थे वो कौन-कौन थे। वैसे नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया था दोस्तों, चंदौली नेशनल पार्क कहाँ पर है? चंदौली नेशनल पार्क दोस्तों ये महाराष्ट्र में है। चंदौली नेशनल पार्क कहाँ पर है? महाराष्ट्र में। वैसे बात करें दोस्तों भारत का पहला नेशनल पार्क, भारत का पहला नेशनल पार्क, तो ध्यान रखिएगा दोस्तों भारत का पहला national park Jim Corbett national park, Jim Corbett. और इसी का दोस्तों दूसरा नाम है हेली नेशनल पार्क। और इसी का दोस्तों अब नाम बदल के कर दिया गया है राम गंगा नेशनल पार्क। और ये है कहाँ पर दोस्तों, इसको भी ध्यान रखिएगा उत्तराखंड के अंदर। भारत का पहला नेशनल पार्क जिम कार्बेट, या उसी का दूसरा नाम है दोस्तों हेली नेशनल पार्क। और वर्तमान समय में इसका नाम है रामगंगा नेशनल पार्क। किस राज्य के अंदर है? उत्तराखंड के अंदर है। अगर बात करें दोस्तों भारत का सबसे बड़ा नेशनल पार्क तो हेमिस नेशनल पार्क, हेमिस। और ये हेमिस नेशनल पार्क दोस्तों लद्दाख के अंदर है। कहाँ पर है? लद्दाख में। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया था दोस्तों, जनवरी में मनाया जाने वाला पर्व, यानी जनवरी में कौन सा पर्व मनाया जाता है? दोस्तों लोहड़ी जनवरी में मनाया जाता है, पोंगल भी जनवरी में मनाया जाता है, बिहू भी जनवरी में मनाया जाता है। इस तरह से जनवरी में जनवरी में कौन सा पर्व नहीं मनाया जाता, यही पूछा गया था दोस्तों, नहीं। तो ओनम जो है दोस्तों ये जनवरी में नहीं मनाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन था दोस्तों ब्लीचिंग पाउडर का फार्मूला। तो ब्लीचिंग पाउडर का जो फार्मूला होगा दोस्तों C A O C L two, ध्यान रखिएगा ब्लीचिंग पाउडर का formula C A O C L two. Next question देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन था दोस्तों नीति आयोग के अनुसार नवाचार सूचकांक में पहले स्थान पे कौन सा राज्य है? तो ध्यान रखिएगा दोस्तों नीति आयोग के द्वारा नवाचार सूचकांक में पहले स्थान पे कर्नाटक है। नीति आयोग के अनुसार नवाचार सूचकांक में पहले स्थान पे कर्नाटक है। वैसे नीति आयोग की बात करें दोस्तों, नीति आयोग की स्थापना 1 जनवरी 2015 ईस्वी में हुआ है। किसके स्थान पे हुआ है? योजना आयोग के स्थान पे। नीति आयोग के अध्यक्ष कौन होते हैं? ध्यान रखिएगा दोस्तों, नीति आयोग के जो अध्यक्ष होते हैं वो देश के प्रधानमंत्री होते हैं। नीति आयोग के उपाध्यक्ष कौन है दोस्तों, ये आप हमारे कमेंट बॉक्स में बताइए। नीति आयोग के उपाध्यक्ष वर्तमान में कौन है? वैसे नीति आयोग के सीईओ परमेश्वर अय्यर है। नीति आयोग के सीईओ कौन है? परमेश्वर अय्यर। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया था दोस्तों, धर्मेंद्र प्रधान किस मंत्री पद पर है? तो ध्यान रखिएगा धर्मेंद्र प्रधान शिक्षा मंत्री है। देश के भारत के शिक्षा मंत्री कौन है? धर्मेंद्र प्रधान। एक क्वेश्चन पूछा गया था दोस्तों वित्त आयोग। तो वित्त आयोग का जो गठन किया जाता है दोस्तों अनुच्छेद नंबर 280 के अंदर। यही क्वेश्चन पूछा गया था, वित्त आयोग का प्रावधान किस अनुच्छेद के अंदर है? अनुच्छेद नंबर 280। कितने वर्षों के लिए किया जाता है दोस्तों? पांच वर्षों के लिए। ध्यान रखिएगा पहले वित्त आयोग के अध्यक्ष कौन थे? तो इसको ध्यान रखिएगा केसी नियोगी। पहले वित्त आयोग के अध्यक्ष केसी नियोगी। अभी पंद्रहवें वित्त आयोग के अध्यक्ष ये भी ध्यान रखिएगा नंद किशोर सिंह, इसी को बोलते हैं दोस्तों एन के सिंह। पंद्रहवें वित्त आयोग के अध्यक्ष कौन है? एन के सिंह यानी नंद किशोर सिंह। चौदहवें वित्त आयोग के अध्यक्ष कौन थे? Y V Reddy. Y V Reddy. ध्यान रखिएगा दोस्तों वित्त आयोग का प्रावधान भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद में? 280 में। पहले वित्त आयोग के अध्यक्ष केसी नियोगी थे। पंद्रहवें वित्त आयोग जो प्रेजेंट टाइम में है, पंद्रहवें वित्त आयोग के अध्यक्ष एन के सिंह। चौदहवें वित्त आयोग के अध्यक्ष थे why we Reddy. Next question देखते हैं दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन जो पूछा गया था दोस्तों, स्वतंत्र भारत का पहला बजट। स्वतंत्र भारत का पहला बजट दोस्तों 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को पेश किया गया था। स्वतंत्र भारत का पहला बजट 26 नवंबर उन्नीस सौ, सॉरी, उन्नीस सौ सैंतालीस को दोस्तों क्षमा करेंगे, स्वतंत्र भारत का पहला बजट 26 नवंबर उन्नीस सौ सैंतालीस ईस्वी को पेश किया गया था आर के शनमुखम सेठी के द्वारा। और वैसे बात करें दोस्तों सर्वाधिक बजट, जो सर्वाधिक बजट अभी तक प्रस्तुत किया है वो है मोरारजी देसाई दोस्तों, मोरारजी देसाई। सर्वाधिक बजट किसके द्वारा प्रस्तुत किया गया है? मोरारजी देसाई के द्वारा। कितनी बार? तो ध्यान रखिएगा दोस्तों 10 बार, और ये भी पिछले शिफ्ट में पूछा जा चुका है। सर्वाधिक बजट किसके द्वारा प्रस्तुत किया गया है? मोरारजी देसाई के द्वारा 10 बार। और अगर बजट की बात करें दोस्तों, बजट प्रत्येक वर्ष फरवरी के पहले कार्य दिवस पर पेश किया जाता है। भारतीय संविधान के अंदर बजट का कोई प्रावधान नहीं है। इस बजट के स्थान पे वार्षिक वित्त विवरण है जो अनुच्छेद नंबर 112 के अंदर है।
दोस्तों एक क्वेश्चन पूछा गया था, मोसले, मोजले का आवर्त सारणी, जो आवर्त सारणी का आधुनिक संस्थापक है दोस्तों वो मोजले है। मोजले ने आवर्त सारणी का जो आधार दिया है दोस्तों परमाणु क्रमांक है। यही क्वेश्चन पूछा गया था, मोजले ने आवर्त सारणी का जो आधार बताया है वो क्या बताया है, तो ध्यान रखिएगा दोस्तों परमाणु क्रमांक। वैसे अगर बात करें दोस्तों आवर्त सारणी, इसकी खोज मेंडलीफ के द्वारा किया गया। कब किया गया ये भी ध्यान रखिएगा, अठारह सौ बहत्तर में। और इन्होंने जो आधार बताया दोस्तों परमाणु द्रव्यमान, इन्होंने जो आधार बताया है दोस्तों परमाणु द्रव्यमान। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। एक क्वेश्चन पूछा गया था दोस्तों, कौन सी आईपीएल टीम भारत की यूनिकॉर्न कंपनी में शामिल होने वाली बनी? तो ध्यान रखिएगा दोस्तों ये है Chennai super, super king. Chennai super king unicorn company में शामिल होने वाला भारत के पहला आईपीएल टीम बना। तो दोस्तों इस तरह की, इस तरह से हम आपको आज 22 सितंबर का जो महत्वपूर्ण क्वेश्चन जो railway group d में पूछे गए उन सभी क्वेश्चन को डिटेल एक्सप्लेन के साथ आपको हम पढ़ाएं, एक्सप्लेन किए दोस्तों। हमें उम्मीद है कि ये क्लास आपको ज़रूर अच्छा लगा होगा। तो आप अपने दोस्तों को भी इस क्लास के बारे में ज़रूर बताइए, उनको शेयर कीजिए ताकि इससे और बेहतर हम आप लोगों के लिए वीडियो लेके आ सके। तो आज की क्लास के लिए हम लोग इतना ही रहने देंगे दोस्तों। अगली क्लास में फिर से अगले दिन मिलते हैं, तब तक के लिए धन्यवाद दोस्तों।